नमस्कार, आप देख रहे हैं BLP KHABAR ऑनलाइन यूट्यूब चैनल। न पक्ष न विपक्ष, केवल निष्पक्ष। आइए आपको लेकर चलते हैं कुछ खास खबरों की ओर। बलरामपुर जनपद से बड़ी खबर आपको बता दें, खबर उत्तर प्रदेश के जनपद बलरामपुर के थाना हर्रैया क्षेत्र के अंतर्गत कटकुइयाँ गांव के पास का है, जहां हर्रैया तुलसीपुर मार्ग पर एक पिकअप मणिपुर की तरफ से तुलसीपुर की तरफ जा रही थी। तभी कटकुइयाँ गांव के पास दक्षिण की तरफ से एक महिला उत्तर की तरफ अपने घर को जाने के लिए रास्ता क्रॉस कर रही थी, तभी वह पिकअप की चपेट में आ गई और गंभीर रूप से घायल हो गई। मौके पर पहुंची यूपी 112 की पुलिस ने स्थानीय लोगों की मदद से घायल महिला को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सिरसिया भेज दिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार घायल का नाम पूनम पत्नी विनोद निवासी गंजड़हवा कटकुइयाँ की बताई जा रही है, जो कि दक्षिण की तरफ अपने गुमटी की दुकान से उत्तर दिशा में घर आ रही थी। वहीं पिकअप चालक का नाम धर्मेश कुमार पुत्र जगप्रसाद निवासी हाजीपुर थाना रौनाही जनपद फैजाबाद का बताया जा रहा है, जो कि फैजाबाद से डाक पार्सल लेकर इंदिरा नगर कॉलोनी थाना हर्रैया लेकर आया हुआ था। तभी इंदिरा नगर कॉलोनी से वापस उतरौला डाक पार्सल लेकर जा रहा था, तभी ये कटकुइयाँ गांव के पास एक महिला चपेट में आ गई और वो घायल हो गई।